अस्सलाम वालेकुम my to family, कैसे हैं आप सब? I hope कि सब अच्छे से होंगे। मैं हूं रूबी और मेरे चैनल Rubi's cooking में आप सबका स्वागत है। आज मैं बहुत ही यमी सी रेसिपी लेकर आई हूं। आज हम mutton tawa chaap बनाएंगे, जो बनाने के लिए बहुत ही सिंपल तरीका है, लेकिन खाने में बहुत ही मज़े का बनता है। चलिए फटाफट आपको इंग्रेडिएंट्स दिखाते हैं। पहले मैंने यहाँ पे आधा केजी मटन का चाप लिया है, जो बोनलेस है, और यहाँ पे फ़ैट भी मैंने बहुत कम से कम यूज़ किया है। आप कोशिश ये करें कि जब आप चाप लाएं मटन का तो बिना फ़ैट का ही लाएं, बहुत ही कम फ़ैट होना चाहिए उसमें। यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट टू टीस्पून ऐड कर दिया है। अभी चाप को जब आप लेकर आएँ तो उसे धो के किचन टॉवल में अच्छे से सुखा लें, थोड़ा भी पानी नहीं होना चाहिए उसमें। यहाँ पे मैंने वन टीस्पून पपाया का पाउडर पेस्ट डाला है और आधा टीस्पून हल्दी और वन टीस्पून तीखी लाल मिर्च मैंने ऐड किया है। और ये मेरा होममेड गरम मसाला है। अगर इसकी रेसिपी चाहिए तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। और ये गरम मसाला जीरा पाउडर भी ऐड कर दिया है मैंने। और वन टीस्पून सरसों का तेल डाल के हाथ की मदद से अच्छे से मिक्स करके इसे मैं एक घंटा के लिए रख दूंगी। एक घंटा से ज़्यादा ना रखें क्योंकि आपने पपाया यूज़ किया है, फिर संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक घंटे के बाद इसे हम खोल लेंगे और देखिए काफ़ी ना नरम सॉफ्ट हो चुका है ये। अब मटन को दबा के चेक कर लें, काफ़ी सॉफ्ट हो जा हो गया होगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक तवा चढ़ा चुकी हूँ गैस पे, गर्म भी हो चुका है। इस पर मैं तेल ब्रश करूँगी। ज़्यादा तेल इस्तेमाल ना करें इसे फ्राई करने में। अब बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है। बस वही आपको मैरिनेट करके रखने में ही जो वक्त लगेगा एक डेढ़ घंटे का। उसके बाद मैं सब चाप के पीसेस को तवे पे फैला दूंगी अच्छे से। जैसे जैसे आप डालते जाएंगे वो सुकड़ते जाएगा। तो फिर इसे एडजस्ट करके जो हमारा बाकी है, बाकी चाप रखा है उसको एडजस्ट करके हम तवे पे डालते जाएंगे। और ऊपर से मैं थोड़ा सा तेल ब्रश कर दूंगी। अब इसकी जगह सरसों का तेल या रिफाइंड ऑयल, जो भी तेल आप खाना चाहते हैं वो खाते हैं वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी मैं इसको अच्छे से ब्रश करके पलटी कर करके बना लूँगी। मैंने चिमटे की मदद से इसे पलटी किया है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम में नहीं बनाना है हमें। देखिए काफ़ी कलर चेंज हो गया है। आप इसे मैरिनेट करके फ्रीज़ में अगर रखेंगे तो आप पपाया का इस्तेमाल ना करें। आप अदरक लहसुन के पेस्ट में इसे ओवरनाइट फ्रीज़ में रख सकते हैं, तो अगले दिन आप भी इसे बना सकते हैं फटाफट। अगर आप पपाया यूज़ कर रहे हैं तो आपको एक घंटे के अंदर ही इसे पकाना पड़ेगा। इसे अल्टी पल्टी करके अच्छे से हम पका लेंगे। काफ़ी अच्छे से हमारा चाप यहाँ पे तैयार हो रहा है। कोलकाता में इसे बहुत ही पसंद से खाया जाता है। जो कलकत्ता के होंगे उनको अच्छे से पता होगा।
मेरा ये तवा का चाप तैयार हो चुका है, मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। देखिए ये टूट रहा है ना, इस तरह हद तक तैयार होना चाहिए, टूटना चाहिए छूने के साथ ही। यही असली पहचान हो जाता है कि चाप हमारा अच्छे से गल चुका है। अभी मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। और जो हमारा बचा हुआ चाप है ना, उसे भी मैं तवे पे रख के उसे भी पकने के लिए रख दूँगी। हमारा यहाँ पे चाप तैयार हो रहा है। जैसे ही तो चाप तैयार हो जाएगा, हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। मैंने यहाँ पे गर्मा गर्म चाप नींबू के साथ सर्व कर लिया है। आपको मैंने ये तवा चाप की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप सब मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। अगर आपको सबको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिलती रहेगी। अल्लाह हाफिज़।